दोस्तों योदि आप भी Tata Sky का DTH यूज़ करते हैं और आप भी अपने प्लान से चैनल को एड़ करना चाहते हैं डिलीड करना चाहते हैं और साथे साथ में दोस्तों आप एक बेस्ट प्लान कैसे बनाएंगे आज की वीडियो में आप जानेंगे क्योंकि बहुत बार होता य हम उसका पेमेंट करते हैं तो चलिए जानते हैं कैसे आपको Tata Sky का एक बेस्ट प्लान तयार करना है तो चलिए सीखते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको Tata Sky का अप्लिकेशन को Google Play Store से डाउलोड करना होगा इसका लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रूपिशन में दे दू अब यहां पर आपको इसको यहां से आगे कर लेंगे और आगे करने के बाद आप इसको यहां से चाहे तो कट भी कर सकते हैं और यहां पर आपको login का एक options दे नजर आएगा आप login पर टैप करेंगे और location की permission को allow और यहां पर आप आपने account को login कर लेंगे पहला option है Trada Sky ID आपको एंटर करना होगा अगर आपको नहीं पता आपका Trada Sky का ID तो आप अपने remote का yellow button को प्रेस करेंगे तो आपको Trada Sky का ID दिख जाएगा और दूसरा option है कि आप अपने register mobile number को यहाँ पर एंटर करेंगे और login पर क्लिक कर देंगे उसके बाद continue करेंगे अब आपके register mobile number पर एक OTP आएगा उसको आप यहाँ पर fill up करेंगे और उसके बाद यहाँ से continue पर क्लिक कर देंगे अगर आपने अपना यहाँ पर password बनाया होगा तो आप यहाँ पर login with my Trada Sky password पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी आपने अपना password बनाया होगा तो यहाँ पर आप password एंटर करके continue करेंगे दोस्तों अगर आप अपना password भूल चुके हैं तो आप यहाँ पर forget भी कर सकते हैं और एक नया password बना सकते हैं तो चलिए हम password एंटर करके इसको login कर लेते हैं और done करने के बाद यहां पर हमारा account जो है successfully login हो चुका है और इस तरीके से आपको tap करना होगा, अब यहां पर आपको सबसे उपर इक profile का option नज़राइगा, आपको यहां पर क्लिक करना है, और my tada sky आपको option नज़राइगा, आपको my tada sky पर क्लिक करना है, उसके बाद manage pack, अब यहां पर आपकी सबी details हो जाएंगी जैसे कि आपका subscriber ID क्या है, मंतली recharge प्रानापका क्या है और उसके बाद यहां पर modify packs and channels पर आपको click करना है, अब दोस्तों टड़ा स्काई में चैनल को add और delete करना बहुत ही असान है, अगर आप add करना चाते हैं, तो आप यहां पर add पर click करेंगे, और अगर आप delete करना चाते हैं, तो आप यहां पर click करेंगे, और अगर आप दोनों एक साथ करना चाते हैं, add और delete, तो आप modify current pack, add and drop पर click करेंगे, तो आप जैसे इस options पर click करेंगे अब guys आप देखिए जो भी यहाँ पर channels है ना जो आपका plan है my packs आपको दिख रहा है तो आपका यहाँ पर plan आपको दिख जाएगा कि कौन कौन से आपने यहाँ पर channels को add किये हुए है और उसके अलावा guys मैं आपको अभी और भी बताऊंगा कि add कैसे करना है सबसे वहले बात करते हैं कि current वाला जो आपका plan है जो आपके channels add है मान के चलो आपको कोई channels यहाँ से हटाना है तो आप इसको anti कर लेंगे इस तरीके से और जो जो आपको options नजर आएगा आप click करेंगे अब आप movies यहाँ पर add करना चाहते है channels याँ फिर आप knowledge वाले channel add करना चाहते है Hindi news यह फिर आप movies के तो इसके हिसाब से अपने हिसाब के जो requirement है आपकी अपने हिसाब से आप group को select कर लेंगे मान के चलो मुझे कोई new channel add करना है तो मैं यहाँ पर Hindi news पर click करूँगा मान के चलिए मुझे यहाँ पर आज तक को एक add करना है channel को तो मैंने यहाँ पर select कर लिया है अब दोस्तों यहाँ पर आप देखिए कितने channel हमने add किये है कितने delete करने है टूटल आपको निचे दिख जाएगा आप proceed पर click कर देंगे और थोड़ा सा आपको wait करना है और यार guys आप एक चीज़ भूल जाते हो वीडियो को like करना तो यार फटवट से एक like ज़रू कर दो अब यहाँ पर दो अलग-अलग options दिखा रहा है पहला तो यह जो हमने अपना plan बनाया था वो है your selections और दूसरा है offer for you जो इन्होंने खुद से हमें recommend करा है कि हम आपको 13 HD channel दे रहे हैं और HD channel 190 रूपीज में तो भईया हमें तो अपने वाला जो हमने add किया था हमने अपना select कर लिया है अब confirm करेंगे confirm and proceed थोड़ा सा आपको wait करना है अभी आप देखिए हमारा plan 294 रूपीज का बन चुका है और अब हमने कितने यहाँ पर add किये थे तो हमने आज तक को add किया है और कितना हमने delete करें हैं तो हमने यहाँ पर दो channel को remove किया है अब हम दुबारा से confirm and submit करेंगे और submit करने के बाद थोड़ा सा आपको wait करना है यहाँ पर 15 second का यहाँ पर timing होता है तो आप इस timing तक wait कर लेंगे अब आप यहाँ पर देख पाएंगे हमारा यहाँ पर successfully जो है नया plan जो है बन चुका है और हमने चैनल को add और delete कर लिया है तो इस तरह के से आप अपने हिसाब से टरड़ स्काई में चैनल को add डिलीड कर सकते हैं और एक best plan बना सकते हैं